साथियों नमस्कार। आज का हमारा ये वीडियो कृत्रिम गर्भाधान गर्भाधान पर होने वाला है। pashuparichar भर्ती के लिए जो पार्ट बी है पशुपालन और प्रबंधन, उसमें हमने पहले पशुओं की देसी नस्लों के बारे में पढ़ा था और इस वीडियो के अंतर्गत हम पढ़ेंगे कृत्रिम गर्भाधान के बारे में। सबसे पहले अपन देखते हैं कृत्रिम गर्भाधान की परिभाषा। कृत्रिम रूप से नर पशु का वीर्य अर्थात सीमन एकत्रित कर मादा पशु के जनन तंत्र में डालना कृत्रिम गर्भाधान कहलाता है। यानी नर पशु का जो सीमन होता है वो मादा पशु के जनन अंगों में स्थापित करना कृत्रिम गर्भाधान कहलाता है। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वप्रथम सफल कृत्रिम गर्भाधान इटली के वैज्ञानिक एल स्पेलेनजानी ने 1780 में कुत्तिया में किया था। यानी इटली के वैज्ञानिक हुए हैं एल स्पेलेनजानी, इन्होंने सबसे पहले 1780 में कृत्रिम गर्भाधान का प्रयोग सबसे पहले कुतिया के साथ किया था। नेक्स्ट, भारत के संदर्भ में देखें तो भारत में सर्वप्रथम सफल कृत्रिम गर्भाधान डॉक्टर संपत कुमार ने मैसूर कर्नाटक के पैलेस डेयरी फार्म में उन्नीस सौ उनचालीस में गाय में किया था। यानी भारत में कृत्रिम गर्भाधान का प्रथम प्रयोग डॉक्टर संपत कुमार ने डॉक्टर संपत कुमार ने मैसूर स्थित पैलेस डेयरी फार्म में उन्नीस सौ उनचालीस में इस प्रकार का प्रयोग किया था। नेक्स्ट है कृत्रिम गर्भाधान के फायदे। कृत्रिम गर्भाधान के फायदे क्या हैं, किन वजहों से कृत्रिम गर्भाधान को प्रोत्साहन मिल रहा है? तो पहला फायदा है, एक ही अच्छी प्रजनन क्षमता वाले नर पशु को बड़े पैमाने पर मादा पशुओं के गर्भाधान में प्रयोग में लिया जा सकता है। यानी जो नर पशुओं का अच्छी नस्ल के जो नर पशु होते हैं उनका सीमन को संरक्षित किया जाता है और फिर उसे, उस सीमन को कई मादा पशुओं के साथ या मादा पशुओं के जनन तंत्र में, जनन अंगों में स्थापित किया जाता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अच्छे नस्ल के पशु पैदा हो। दूसरा है नस्ल सुधार में महत्वपूर्ण भूमिका। यानी कृत्रिम गर्भाधान का प्रमुख फायदा ही यह है कि नस्ल का सुधार करना।
नेक्स्ट है, कृत्रिम गर्भाधान द्वारा यौन संचारित रोगों को फैलने से रोका जा सकता है, क्योंकि नर और मादा पशुओं का संपर्क नहीं हो पाता है। यानी कृत्रिम गर्भाधान में जो यौन संचारित रोग होते हैं वो फैलते नहीं हैं, क्योंकि इसमें नर और जो मादा पशु होते हैं आपस में संपर्क में नहीं आते हैं। चौथा जो फायदा है, भिन्न भिन्न शारीरिक संरचना वाले नर तथा मादा में प्राकृतिक समागम में आने वाली समस्या का सुधार हो जाता है। यानी जो शारीरिक संरचना होती है पशुओं की, कोई आकार में बड़ा होता है, कोई छोटा होता है, उस समय जो दिक्कतें आती है उन सब दिक्कतों से भी समाधान पाया जा सकता है। कृत्रिम गर्भाधान के नुकसान। अब नुकसान क्या है कृत्रिम गर्भाधान के, या फिर क्यों इसको प्रोत्साहन कई क्षेत्रों में, जो पिछड़े क्षेत्र हैं वहाँ पर इन सबको प्रोत्साहन क्यों नहीं मिल रहा है, क्या कारण है? कृत्रिम गर्भाधान के लिए कुशल तथा तकनीकी रूप से निपुण कर्मियों की आवश्यकता होती है। यानी एक परफेक्ट आदमी की ज़रूरत होती है जो इस चीज़ में विशेषज्ञ रख, विशेषज्ञता रखता हो। और अगर ऐसे में कोई विशेषज्ञ या कुशल तकनीकी रूप से सक्षम कोई व्यक्ति होगा इस काम को करने के लिए, तो फिर उसमें खर्चा ज़्यादा आता है। तो इस कारण भी कई क्षेत्रों में थोड़ा इसका प्रसार कम हो रहा है। दूसरा नुकसान है, कृत्रिम गर्भाधान हेतु वीर्य का वैज्ञानिक तरीके से संरक्षण किया जाता है, जो एक महँगी व्यवस्था है। यानी जो वीर्य होता है उसको संरक्षित करने के लिए, उन्हें सुरक्षित रखने के लिए जिन तकनीकों का प्रयोग किया जाता है वो तकनीकें काफ़ी महँगी है। इस कारण एक काफ़ी सारी दिक्कतें आती है। तीसरा कारण है, कृत्रिम गर्भाधान हेतु आवश्यक सीमन स्ट्रो को तरल नाइट्रोजन, जो कि जो तरल नाइट्रोजन होता है, आप कई दफ़े देखते हैं कि जो एलएसए वगैरह होते हैं, जो डॉक्टर होते हैं, उनके पास एक टैंक होता है, उनके पास एक इस प्रकार का टैंक होता है, तो उस टैंक में तरल नाइट्रोजन भरी होती है, तरल नाइट्रोजन भरी होती है, और उस तरल नाइट्रोजन का टेम्परेचर माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस होता है। उसमें जो जो सीमन होता है पशुओं का, जो पशुओं का सीमन होता है वो इसके अंदर स्टोर किया जाता है। तो ऐसे में तरल नाइट्रोजन में रखना आवश्यक होता है, अन्यथा वीर्य खराब हो जाता है। तो दिक्कत यह है कि कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, तो यहाँ पर इस प्रकार की दिक्कत सामना करना पड़ता है कि कई दफ़े पशु के जनन अंगों में स्थापित कर, कर, करते समय भी इस प्रकार की दिक्कतें आती है कि ये खराब हो जाता है, उससे भी काफ़ी सारे नुकसान होते हैं। नेक्स्ट है कृत्रिम गर्भाधान हेतु वीर्य संग्रहण की विधियाँ। वीर्य को किस प्रकार से संग्रहित किया जाए, कौन-कौन सी तकनीकें हैं वीर्य संग्रहित करने की, वो देखते हैं। पहली है सीधी योनि से वीर्य संग्रहण करना, यानी प्राकृतिक समागम के पश्चात जो नेचुरली जिस पर जो संबंध बनाते हैं पशु आपस में नर और मादा, तो उस संबंध के पश्चात जो उस वीर्य को संग्रहित करना, पहली टेक्निक ये। दूसरी है एम्पुला की मालिश द्वारा नर पशु को उत्तेजित करके भी वीर्य संग्रहित किया जाता है, यानी एम्पुला की मालिश के द्वारा जो नर पशु का वीर्य होता है उसे भी कलेक्ट किया जाता है। तीसरी जो विधि है इलेक्ट्रो इजेकुलेशन द्वारा, इलेक्ट्रो इजेकुलेशन द्वारा यानी अधिकतम वोल्टता इसकी 10 से 15 वोल्ट होती है। ये जो तीसरी विधि है वीर्य संग्रहण की। चौथी है क्रीम योनि द्वारा सर्वाधिक तरल विकसित आधुनिक तकनीक है। ये सबसे ज़्यादा जो टेक्निक काम में ली जाती है वो जो चौथी है एवी यानी क्रीम योनि द्वारा सबसे ज़्यादा वीर्य को संग्रहित किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है। कृत्रिम गर्भाधान हेतु उपयोग किए जाने वाले वीर्य को स्ट्रो में भरकर उपयोग किया जाता है। यानी आप देखते हैं कि जो पशुओं में कृत्रिम गर्भाधान करवाया जाता है उस समय डॉक्टर के हाथ में एक स्ट्रो होती है, उस स्ट्रो में ये भर के उपयोग में लिया जाता है, उसमें भरा जाता है। सीमन स्ट्रो कई प्रकार की होती है। अब जो सीमन स्टोर करने की या जिसमें भरा जाता है वो स्ट्रो कई प्रकार की होती है, जिनमें भारत में सर्वाधिक उपयोग में फ्रेंच मिनी स्ट्रो काम में ली जाती है। फ्रेंच मिनी स्ट्रो भारत में सबसे ज़्यादा काम में ली जाती है, जो पीवीसी की बनी होती है, यानी पॉलीविनाइल क्लोराइड की। और ये जो स्ट्रो होती है ये पीवीसी की बनी होती है। कृत्रिम गर्भाधान के लिए उपयोगी सीमन स्ट्रो को हिमशीतित डीप फ्रोजन में रखा जाता है, जिसके लिए माइनस एक सौ छियानवे डिग्री तापमान की यानी जो तरल नाइट्रोजन है उसका उपयोग किया जाता है। डीप फ्रीज में रखा जाता है, बहुत ज़्यादा बहुत ही नीचे का टेम्परेचर होता है जिसमें इसको स्टोर करके रखा जाता है, माइनस एक सौ छियानवे डिग्री जो कि तरल नाइट्रोजन होता है उसमें रखा जाता है।
जिस केन में सीमन स्ट्रो का भंडारण किया जाता है उन्हें क्रायोकेन कहा जाता है। इसे जो केन होता है, आप डॉक्टरों के पास देखते हैं, जिसमें सीमन का भंडारण किया जाता है, उसे क्रायोकेन कहते हैं। क्या कहते हैं? उसे क्रायोकेन कहते हैं, जो डॉक्टरों के पास होता है, जिसमें आप देखते हैं कि तरल नाइट्रोजन भरी होती है और इस तरल नाइट्रोजन का जो टेम्परेचर होता है 196 डिग्री सेल्सियस, ये तापमान होता है। और इस जो बोतल होती है, जो केन होता है, इसे क्रायोकेन कहते हैं। आपको ध्यान रखना है कि सीमन का स्ट्रो, सीमन स्ट्रो का भंडारण किस में किया जाता है, तो क्रायोकेन में, जिसका तापमान माइनस एक सौ छियानवे डिग्री ताप वाली तरल नाइट्रोजन में भरी हुई होती है। नेक्स्ट है, कृत्रिम गर्भाधान करने के लिए सीमन स्ट्रो को क्रायो, क्रायोकेन से निकालने के पश्चात जमे हुए वीर्य को तरल बनाने के लिए लगभग 30 सेकेंड के लिए गुनगुने पानी में, और पानी का टेम्परेचर सैंतीस डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, में डुबोया जाता है। और इस प्रक्रिया को थाविंग या थाइंग कहा जाता है। थाविंग या थाइंग कहा जाता है। ये जो प्रक्रिया होती है कि जो क्रायोकेन होता है उसके अंदर जो स्टोर किया हुआ होता है, अ, सीमन, टेम्परेचर क्रायोकेन का बहुत ज़्यादा नीचे का होता है, एक सौ छियानवे डिग्री, अ, अ, सेल्सियस। तो इस कारण जो वीर्य होता है वो जमा होता है, जमा हुआ होता है, जम जाता है। तो ऐसे में उसे जब पशुओं में स्थापित किया जाता है तो उस समय जो डॉक्टर होते हैं वो उसे हल्के गुनगुने पानी में लगभग 30 सेकंड तक डुबो के रखते हैं ताकि वो तरल अवस्था में आ जाए। और तरल अवस्था में आने के पश्चात और उसे तरल अवस्था में लाने की जो प्रक्रिया होती है, जमे हुए वीर्य को तरल अवस्था में लाने की जो प्रक्रिया होती है उसे थाविंग या थाइंग कहा जाता है। थाविंग या थाइंग कहा जाता है। गाय में एआई रेक्टोवजाइनल विधि से करते हैं, जिसमें बायां हाथ को रेक्टम के रास्ते प्रवेश कराया जाता है ताकि सर्विक्स की स्थिति का पता, पता किया जा सके, और दाएँ हाथ से तैयार की हुई एआई गन को 45 डिग्री के कोण पर योनि में प्रवेश कराकर वीर्य छोड़ा जाता है। नेक्स्ट है कृत्रिम गर्भाधान में आवश्यक उपकरण। तो किन किन उपकरणों की जरूरत पड़ती है पशुओं में कृत्रिम गर्भाधान करवाने के लिए?
पहला है तरल nitrogen jar, frozen semen straw सहित। तरल नाइट्रोजन का जार होता है जिसमें फ्रोजन सीमन स्ट्रो रहती है। सबसे पहले तो उसकी ज़रूरत होती है, यानी क्रायोकैन कह सकते हैं आप, क्रायोकैन की प्रमुख ज़रूरत होती है, उसमें तरल नाइट्रोजन होनी चाहिए। नेक्स्ट है ए आई गन, जिसके माध्यम से उस वीर्य को स्थापित किया जाता है उसके जननांगों में। तीसरी है प्लास्टिक शीट। चौथी है चिमटी, थाइंग बॉक्स, कैंची और थर्मामीटर। ये सब जो चीज़ें होती है ये कृत्रिम गर्भाधान के आवश्यक उपकरण है। यानी पहला नाइट्रोजन, तरल nitrogen jar, frozen semen straw सहित, यानी उस जार में जो क्रायोकैन होता है, आप इसे क्रायोकैन कह सकते हैं, क्रायोकैन, इसमें फ्रोजन सीमन स्ट्रो सहित ये क्रायोकैन भरा होता है तरल नाइट्रोजन से। एआई गन की ज़रूरत पड़ती है, प्लास्टिक शीट, चिमटी की ज़रूरत होती है, थाइंग बॉक्स की ज़रूरत पड़ती है। और थाइंग या थोइंग किसे कहते हैं, यानी जमे हुए वीर्य को तरल अवस्था में लाने के लिए लगभग सैंतीस डिग्री सेल्सियस पर उसे थोड़ा गुनगुने पानी में रखा जाता है, उस प्रक्रिया को थाइंग कहते हैं। तो जो थाइंग बॉक्स होता है उसकी भी ज़रूरत होती है, कैंची और थर्मामीटर, ये सब चीज़ें हैं कृत्रिम गर्भाधान के लिए आवश्यक चीज़ें हैं। नेक्स्ट है विभिन्न जानवरों में कृत्रिम गर्भाधान की विधियां। जानवर के अनुसार कृत्रिम गर्भाधान की विधि होती है, अलग-अलग जानवरों में अलग-अलग विधि होती है गर्भाधान की। गाय और भैंस होते हैं उसमें रेक्टोवजाइनल विधि का काम लिया जाता है। गाय और भैंस में कृत्रिम गर्भाधान कराने की विधि क्या कहलाती है? रेक्टो वजाइनल विधि, रेक्टो वजाइनल विधि कहते हैं। दूसरा है भेड़ और बकरी में वजाइनल स्पेकुलम, वजाइनल स्पेकुलम किसमें? भेड़ और बकरी में। भेड़ और बकरी में कृत्रिम गर्भाधान की जो विधि होती है वो होती है वजाइनल स्पेकुलम। नेक्स्ट है घोड़ी, उसमें वजाइनल विधि होती है, घोड़ी में वजाइनल विधि का इस्तेमाल किया जाता है। और सुअर, उसमें कॉर्क स्क्रू पिपट द्वारा, कॉर्क स्क्रू पिपट विधि द्वारा सुअरों में कृत्रिम गर्भाधान करवाया जाता है। नेक्स्ट, कृत्रिम गर्भाधान में प्रयुक्त होने वाली विभिन्न स्ट्रो, सीन स्ट्रो।
ये यहाँ आप सीमन स्ट्रो कर लें, सीमन स्ट्रो, कृत्रिम गर्भाधान में प्रयुक्त होने वाली विभिन्न सीमन स्ट्रो। पहली है German semen straw. German semen straw जो पॉलीप्रोपाइनिल से बनी होती है, जो पॉलीप्रोपाइनिल से बनी होती है। और दूसरी है फ्रेंच सीमन स्ट्रो, ये पीवीसी की बनी होती है, पॉलीविनाइल क्लोराइड की बनी होती है। भारत में सबसे ज़्यादा प्रयोग इसी का होता है, फ्रेंच सीमन स्ट्रो का प्रयोग सबसे ज़्यादा होता है। तो ये था पशुओं में कृत्रिम गर्भाधान। इसमें कृत्रिम गर्भाधान के फायदे, नुकसान, कृत्रिम गर्भाधान की जो विधियां और उसमें जो उपकरण काम में लिए जाते हैं, जो सीमन स्ट्रो होती है, उन सब का इस वीडियो के अंतर्गत हमने अध्ययन किया। आगे के वीडियो में और कोई नया टॉपिक लेकर आएंगे। नमस्कार, धन्यवाद।